सेकेंड नंबर में देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है। सेकेंड नंबर में हमें दिखाना है कि a प्लस बी का ट्रांसपोज a का ट्रांसपोज प्लस बी के ट्रांसपोज के इक्वल होगा। तो चलिए हम लोग इसका पहले एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में क्या है आपका? A प्लस बी का ट्रांसपोज। चलिए तो हम लोग पहले a प्लस बी निकाल लेते हैं। मैट्रिक्स A देखिए आपका two minus three minus seven five और प्लस में b देखिए क्या दिया है? One zero two minus four. इन दोनों को सम, इन दोनों का सम करके फिर हमें ट्रांसपोज निकालना तो सम करेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करना होगा तो हो जाएगा यहाँ थ्री माइनस थ्री माइनस का फाइव और यहाँ पर वन, यही ना हो जाएगा। और इसका ट्रांसपोज क्या हो जाएगा यहाँ? Three minus three minus five one, यही ना आ जाएगा। चलिए अब हम लोग इसका आर एच एस लेते हैं। आर एच एस में क्या है आपका? ए का ट्रांसपोज और प्लस में बी का ट्रांसपोज। तो आप ट्रांसपोज को ए डैश से भी स्विच कर सकते हैं या ए का पावर यहाँ यहाँ पावर में टी भी देते तो कोई दिक्कत नहीं था उससे, समझे ना? यहाँ आप पावर में टी लिखो या ए डैश लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए तो ए का ट्रांसपोज यहाँ पर क्या आ जाएगा? Two minus three minus seven five, यही ना हो जाएगा। और बी का ट्रांसपोज यहाँ भी रो और कॉलम को इंटरचेंज करेंगे, one zero two minus four, इन दोनों को ऐड करते हैं तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करेंगे यहाँ पे तो क्या आ जाएगा आपका? थ्री माइनस फाइव फिर माइनस थ्री और यहाँ पर वन। देखो तो दोनों सेम आ गया कि नहीं? देयरफॉर हमने दिखा दिया कि a प्लस बी का जो ट्रांसपोज होगा वह इक्वल हो जाएगा a के ट्रांसपोज और प्लस बी के ट्रांसपोज के। समझ गए? चलते हैं इसमें आगे इसका थर्ड नंबर देखते हैं। चलिए।